सब्सक्राइब कीजिए Technical yaar यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
अगर आपके फ़ोन में काफ़ी सारे इमेज है, उनमें से किसी एक इमेज को अगर आप pdf file के अंदर डालना चाहते हैं तो बेहद ही आसानी से आप व्हाट्सएप के माध्यम से कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर दो चार इमेज को अगर आप एक साथ pdf file के अंदर डालना चाहते हो तो ये आपको थोड़ा सा मुश्किल लगता होगा। और अगर आप ये सीखना चाहते हो कैसे एक ही pdf file के अंदर दो तीन इमेज को कैसे एंटर किया जाता है या फिर जोड़ा जाता है, अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर लेना, एक नोटिफिकेशन बेल मिलेगा उसे भी क्लिक करके ऑल कर देना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। चलिए शुरू करते हैं। वैसे आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा, लास्ट में बताऊंगा कैसे आप इसे
Google pay करूँगी।
मेरे पास तो।
डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर जैसे आपको डाउनलोड करके ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का पेजेस आएगा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा एडवर्टाइज़ आपको देखने के लिए मिलेगा, तो बेहतर यही होगा कि आप फ़ोन का जो नेटवर्क है, इंटरनेट है, उसे आप ऑफ ही रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का जो है इंटरफेस आता है। आपको कुछ परमिशंस भी अलाउ करना पड़ेगा। Then यहाँ पे एक प्लस का आइकॉन है, आप इस पर क्लिक करें और यहाँ पर सेलेक्ट बाय पिक्चर्स में क्लिक करें और यहाँ पर जिस जिस इमेज को आप एंटर करना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे पास काफ़ी सारे इमेज हैं, इनमें से यहाँ पर हम ये वाली इमेज को, ये जो एक दो टी शर्ट है, चलिए हम इसको एंटर करते हैं। तो देखो मैंने एक को टिक किया। अगर मुझे एक ही इमेज को PDF में डालना है तो मैं एक ही को सेलेक्ट करूँगा। वहीं पे अगर मुझे इन चारों पांचों को मुझे करना है तो देखो यहाँ पर मैंने पांचों को सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे आप 10-20 जितना मर्जी उतना सेलेक्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको ऊपर में डन वाले बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर देखो कुछ इस तरीके से ये सारे के सारे आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखो कन्वर्ट टू PDF में आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको ये जो है कुछ नहीं करना है, यहाँ पर ऑटो रहेगा तो आपको यहाँ पर जो भी सेलेक्ट करना है आप कर सकते हो। वैसे तो ऑटो ही ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर हम कन्वर्ट टू PDF में दोबारा से क्लिक कर देंगे और ये हो जाएगा इसमें कन्वर्ट, और कुछ टाइम तक हमें वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पे इसे हम कट करेंगे और ये देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है। ओके, और अभी अभी आया है, आप टाइम देख सकते हो 6:18, 6:18 अभी हो रहा है। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो। ओके, और एक ऑलरेडी मैंने टेस्ट के लिए ऑलरेडी कल ही बनाया था, तो ये आप देख सकते हो। अगर हम इसे व्हाट्सएप पे शेयर करते हैं या फिर कहीं पे भी शेयर करते हैं तो यहाँ से हम इजीली कर सकते हैं। अगर हम इसे ओपन करते हैं तो यहाँ से हम इसे ओपन करके देख भी सकते हैं यहाँ से। ओके, तो आप जो करना है आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आप सेव भी कर सकते हो कहीं पे किसी भी फोल्डर में, वो आपकी मर्ज़ी है, आप जहाँ पे मर्ज़ी सेव कर सकते हो। ओके, यहाँ पर अगर मैं ओपन करके दिखाऊँ तो सबसे पहले मुझे करना पड़ेगा व्हाट्सएप पे किसी को शेयर। फॉर एग्जांपल मैं अपने सेकेंड फ़ोन में इसको शेयर कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं शेयर कर दे रहा हूँ इसको। ओके, तो यहाँ पे देख लो ये जो है जा रहा है, और यही मैं अगर ओपन करूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये हो गया पहला इमेज और दूसरा इमेज, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये लास्ट। तो ये जो है एक PDF file के अंदर 5 इमेज कैप्चर हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सो गाइस, अब चलिए मैं आपको बताता हूँ डाउनलोड आपको कैसे करना है। आपको आ जाना है गूगल प्ले स्टोर पर और यहाँ पे आपको सर्च कर देना है image to pdf। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको मिल जाएगा। ओके, ये जो सॉफ्टवेयर है तीसरे नंबर पे है, तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching.